Class today we are going to start class 12th chapter first, which is electric charges and fields. सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे इसके बारे में, जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से स्टार्ट होता है। Electrostatics is a branch of physics that deals with the study of electromagnetic phenomena where electric charges are at rest, that is where no moving charges exist after a static equilibrium has been established. In physics, the electrostatics phenomena pertains to the properties of slow moving or stationary electric charges. Moreover, as this phenomena arises from the forces exerted by the electric charges on each other, it is defined by Coulomb's. Electrostatics, जहां तक कि इस वर्ड में जो हमने डेफिनेशन पढ़ा है वहां दो वर्ड हैं, इलेक्ट्रो एंड स्टैटिक्स। इन दो वर्ड्स को हम जैसे ही डिफाइन करेंगे आपको ये पता चल जाएगा जो हमारा पहला CHAPTER है इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड fields, जो किस पर बेस्ड है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पर। वो हम ब्रांच ऑफ physics में पढ़ते हैं, उसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जैसा कि वर्ड से क्लियर हो रहा है, इसमें कहीं ना कहीं दो वर्ड हैं। First one is electro and second one is statics. Electro, electro एक बेसिक शब्द है जिसका मतलब कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी और करंट से है। इलेक्ट्रिसिटी किससे बनती है? चार्जेस से। तो इलेक्ट्रो का अभी हम क्या लिख सकते हैं यहां पर? चार्जेस। और स्टैटिक्स, स्टैटिक्स का मतलब है a thing which is not moving और एट कंप्लीटली रेस्ट, ऐसी कोई चीज जो कि रेस्ट पर है या मूव नहीं कर रही है, at rest. So the branch of physics in which we study about the electric charges at rest is known as electrostatics. इसके आगे इसमें जितने भी फिनोमेनाज हैं, जैसे दो चार्जेस के बीच में कितना फोर्स लगता है, जो चार्जेस के बीच में फोर्स लगता है उसमें मैग्नीट्यूड कितना होता है, वो सब हमने आपको बताया कूलम्ब्स लॉ में। In which law? Coulomb's law. Further हम आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में। Electric charge, historically the credit of discovery of the fact that amber rubbed with wool or silk cloth attracts light object goes to the Thales of Greece.
अराउंड 600 बीसी। जो यहाँ पे आप फोटो देख पा रहे हैं ये थेल्स ऑफ मिलेटस का है। हिस्टोरिकली जितना भी क्रेडिट है चार्ज के ऊपर वो थेल्स ऑफ मिलेटस को जाता है, जो कि ग्रीस सिटी से बिलोंग करते हैं। इन्होंने चार्ज के बारे में अराउंड 600 बीसी में ही बता दिया था। It was observed that if two glass rods rubbed with wool, यहां पर हम बात कर रहे हैं जो भी दो इलेक्ट्रिक चार्जेस होते हैं, बेसिकली दो टाइप्स के इलेक्ट्रिक चार्जेस होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। यहां पर हम उन दोनों चार्जेस से लगने वाली फोर्स के बारे में पता करेंगे। तो यहां पे कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, like silk clothes are brought close to each other, they repel each other. In figure we can see that यहां पर एक सिल्क थ्रेड दिया हुआ है, ये एक ग्लास रॉड है। जब हमने इस सिल्क थ्रेड से ग्लास रॉड को रब किया, आप यहां देख पा रहे होंगे glass rod acquires positive charge, glass rod पर एक पॉजिटिव चार्जेस आ जाते हैं। फिर हमने क्या किया, वहां पर एक और ग्लास रॉड को लेके आए जो कि पहले से पॉजिटिव चार्ज थे, एक और ग्लास रॉड को लेके आए जो कि पॉजिटिव चार्ज है। जब हम दो ग्लास रॉड को पास लेकर आए जो कि पॉजिटिव चार्जेस थी, मतलब सेम दिखने वाले चार्जेस थे, उन्होंने आपस में रिपल्सन फोर्स होगी। कैसी फोर्स होगी? रिपल्सन। रिपेल का मतलब होता है दूर जाना, एक दूसरे से दूर जाने को हम रिपेल कहते हैं। दे रिपेल ईच अदर। और एग्जांपल देखते हैं चार्जेस के। The two strands of wool और two pieces of silk cloth with which the rods were rubbed also repel each other. However, the glass rod and wool attracted each other. Similarly, two plastic rods rubbed with cat's fur repelled each other. We can see that in figure B, which attracted the fur. यहां पर हमने देखा कि दो स्ट्रैंड हैं वूल के पीसेस हैं जो कि हमने सिल्क क्लॉथ से रब किए। यहां पर हमने देखा फिर से एक हमने सिल्क थ्रेड लिया है और एक प्लास्टिक रॉड ली है। यहां पर हमने सिल्क थ्रेड को प्लास्टिक रॉड से रब किया तो प्लास्टिक रॉड पर नेगेटिव चार्ज आ गया। फिर हमने उसको एक फोर्स फील कराने के लिए एक और प्लास्टिक रॉड को लेकर आए जो कि नेगेटिव चार्ज थी। अब हमको पता है जो चार्जेस है वो सेम मैनर के हैं। कैसे चार्जेस हैं? लाइक चार्जेस हैं। कैसे चार्जेस हैं? लाइक चार्जेस, एक जैसे दिखने वाले चार्जेस। लाइक चार्जेस हैं तो आपस में इनमें भी रिपल्शन होगा, इसीलिए यहां पर लिख रहा है similarly two plastic rod rubbed with cats fur repelled each other.
Repelled each other. अब हम आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं इसका। On the other hand the plastic rod attracts the glass rod and repel the silk और wool with which the glass rod is rubbed, the glass rod repels the fur. अब हमने यहाँ पर देखा, फिर से हमने यहाँ पर एक सिल्क थ्रेड लिया है, एक ग्लास रॉड को रब किया, फिर से जो हमारा ग्लास रॉड है उस पर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। और हमने इससे पहले एग्जांपल में देखा था जो प्लास्टिक रॉड थी वो कैसे चार्जेस थी, नेगेटिव चार्ज, तो हमने उस नेगेटिव चार्ज प्लास्टिक रॉड को लिया। जैसे ही हमने पॉजिटिव चार्ज ग्लास रॉड को प्लास्टिक रॉड के पास लेके आया तो पॉजिटिव चार्ज और जो प्लास्टिक रॉड है जो कैसी है, नेगेटिव चार्ज है, उससे इन दोनों आपस में क्या चीज होने लग गई, अट्रैक्शन। इसीलिए यहाँ पर क्या लिखा है, the plastic rod, the plastic rod attracts the glass rod. ये किसका एग्जांपल है, अट्रैक्शन का, क्योंकि यहाँ पर अनलाइक चार्जेस हैं। एक चार्ज कैसा है, पॉजिटिव, और ये चार्ज कैसे है, नेगेटिव, इसलिए यहाँ पर फोर्स है वो कैसी है, अट्रैक्टिव। फर्दर और एग्जांपल देखते हैं चार्जेस और उनसे होने वाली फोर्सेस के बारे में। If a plastic rod rubbed with fur is made to touch two small pith balls, nowadays we can use polystyrene balls suspended by silk or nylon thread, then the ball repels each other and are also repelled by rod. अब यहाँ पर हम एग्जांपल में देखते हैं, हमने यहाँ पर एक प्लास्टिक रॉड ली और दो पिथ बॉल्स को उससे अटैच किया। एक प्लास्टिक रॉड ली और उससे दो बॉल्स को अटैच किया, लेकिन दोनों पर कैसा चार्जेस है, लाइक चार्ज है। फिर से दोनों पे कैसा चार्ज है, लाइक चार्ज है। लाइक चार्ज है मतलब एक जैसा दिखने वाला चार्ज है, तो आपस में कैसी फोर्स लाएँगे, रिपल्सिव। रिपल्सिव मतलब दूर दूर भागेंगे। ये जो नेगेटिव चार्ज है वो इस डायरेक्शन में जाएगा और ये नेगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में जाएगा, इसीलिए यहाँ पे लिखा है then the balls repel each other. एक और एग्जांपल देखते हैं इसका। A similar effect is found if the pith balls are touched with a glass rod rubbed with silk. एक और हमने एग्जांपल दिया। अब जो पिथ बॉल्स थी, अब जो ये दोनों पिथ बॉल्स हैं, फर्स्ट एंड सेकंड वन, फिर से लगी हुई है, लेकिन इस बार ये किससे लगी हुई है, found in the pith balls are touched with a glass rod. अब ये क्या है, ये ग्लास रॉड से लगी हुई है, लेकिन जो सिल्क बॉल्स थी वो दोनों फिर से कैसी हैं, लाइक चार्जेस हैं, एक जैसे दिखने वाले चार्जेस हैं, इसीलिए इनमें आपस में फिर से कैसी फोर्स लगेगी, रिपल्सिव। ये पॉजिटिव चार्ज इस तरफ भाग रहा है और ये पॉजिटिव चार्ज इस तरफ भाग रहा है, दोनों एक दूसरे से दूर भागेंगे तो वो फोर्स कैसी हो जाएँगी, रिपल्सिव। लास्ट एग्जांपल देखते हैं इसका।
A dramatic observation is that a pith ball touched with glass rod attracts another pith ball touched with plastic rod. In figure you can see that यहां पर अब हमने देखा, फिर से हमने यहां पर दो पिथ बॉल्स को लिया, लेकिन अब इन दोनों में अट्रैक्टिव फोर्स लग गई क्योंकि ये अनलाइक नेचर के हैं। कैसे नेचर के हैं? अनलाइक नेचर के। Unlike nature means this is negative and this is positive. तो आपस में ये कैसी फोर्स शो करेंगे? अट्रैक्टिव। कैसी फोर्स शो करेंगे? अट्रैक्टिव। इसीलिए ये आपस में अट्रैक्शन शो कर रहे हैं। नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ भाग रहा है और पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ भाग रहा है। ये कौन सी फोर्स थी? Attractive force. ये हमने दो चार्जेस और उनके बीच में लगने वाली फोर्स के नेचर के बारे में बात की कि चार्जेस अट्रैक्टिव हैं या रिपल्सिव। फर्दर हम आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज और उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में। Electric charge and its properties. Electric charge is the basic physical property of matter that causes it to experience a force when kept in a electric or magnetic field. The two types of electric charges are positive, negative, commonly carried by charge carriers protons and electrons. Electric charge जो भी होते हैं उनकी बेसिकली जो प्रॉपर्टी होती है वहां पर जो फोर्स एक्सपीरियंस करते हैं वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में बात करते हैं। लेकिन अभी जो ये चैप्टर्स हैं, स्टार्टिंग चैप्टर ऑफ physics, इसमें हम सिर्फ उनकी इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे। जैसे हम आगे चैप्टर में बढ़ते जाएंगे हमारे मैग्नेटिज्म और magnetism and its effect of currents आएंगे, वहां पर हम इसके मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे। और यहां तक हम जान ही चुके हैं कि जो इलेक्ट्रिक चार्जेस हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से? First one is positive and another one is negative. Examples of the types of charges are subatomic particles और the particles of matter. Like protons are positively charged, electrons are negatively charged, neutrons have zero charge. Electric charge is a scalar quantity. Example दे रखे हैं यहां पर, जैसे कि प्रोटॉन्स पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज होते हैं और जो न्यूट्रॉन्स होते हैं उनके ऊपर जीरो चार्ज होता है। जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है वो स्केलर क्वांटिटी होता है। स्केलर क्वांटिटी का अब यहाँ पे क्या मतलब है? जो physics होती है वो दो फिजिकल क्वांटिटीज में डिवाइड होती है, स्केलर एंड वेक्टर। यहां पर बताया गया है इलेक्ट्रिक चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है, इलेक्ट्रिक चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिनको हम सिर्फ नाप सकते हैं लेकिन उनकी दिशा नहीं बता सकते। Those physical quantity in which we can only found its magnitude, only find its magnitude.
but not direction, but not direction is known as scalar quantity. तो इलेक्ट्रिक चार्ज कैसी क्वांटिटी होती है? Scalar quantities. Further, coulomb is the unit of electric charge. Electric charge की यूनिट क्या होती है? कूलाम। कूलाम इलेक्ट्रिक चार्ज की यूनिट इसलिए होती है क्योंकि दो चार्जेस के बीच में लगने वाले फोर्स के जो डेरिवेशन था, जो फॉर्मूला था, वो कूलाम्स ने दिया था। दो चार्जेस के बीच में लगने वाले फोर्स का मैग्नीट्यूड और उसके डायरेक्शन के बारे में हमें कूलाम्स ने बताया था, जो कि हम कूलाम्स लॉ और Coulomb's law in vector form में आगे बढ़ेंगे। फर्दर यहां पर हम देखते हैं पिक्चोरियली शो किया हुआ है, like charges repel and opposite charges attract, like positive positive having repulsion, also negative negative having repulsion, also positive and negative attract each other. यहां पर आपने देखा पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे से रिपेल होकर इधर आ गए, नेगेटिव चार्ज भी रिपल्सन होकर दूर चले गए, but positive and negative charge आपस में अट्रैक्ट होकर पास आ गए। ये चार्जेस की प्रॉपर्टीज थी। फर्दर आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टीज के बारे में। Various properties of charges includes the following. First, additivity of electric charge. Second one is conservation of electric charge. Third one is quantization of electric charge. In an isolated system, electric charge is conserved, which means the net electric charge of the system is constant. The algebraic sum of the fundamental charges in any isolated system remains the same. यहां पर चार्जेस की तीन प्रॉपर्टीज के बारे में बात किया हुआ है, additivity of electric charge, conservation of electric charge and quantization of electric charge. अब हम इन तीन प्रॉपर्टीज को एक एक करके डिफाइन करते हैं और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं एडिटिविटी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज को। Let us consider a system of charges containing 3 point charges with magnitude Q1, Q2 and Q3. In such a system, the total charge of the system can be obtained by algebraically adding the three charges Q equal Q1 plus Q2 plus Q3. जैसे हम एल्जेब्राइक में किन्हीं भी तीन चीजों को उनका सम निकालने के लिए एडिशन करते हैं, चार्जेस भी वही प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं। अगर तीन चार्जेस इनका मैग्नीट्यूड Q1, Q2 and Q3 दिया हुआ है, उनका हमको फाइनल रिजल्टेंट निकालना है, तो उनको हम एल्जेब्रिकल ऐड कर सकते हैं, like Q equal Q1 plus Q2 plus Q3. These charges have magnitude but no direction.
are scalar quantities and are treated like real numbers during conducting any operation. For a system containing n particles, the total charge of the system can be written as Q equals Q1 plus Q2 plus Q3 plus dot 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 till Qn. अगर हमारे पास कोई प्लेनर सरफेस है तो उसमें नंबर ऑफ चार्जेस बहुत ज्यादा भी हो सकते हैं। ऐसे प्लेनर सरफेसेस इनमें चार्जेस के सम को ऐड करने के लिए हम Q1, Q2, Q3 टिल जितने भी चार्जेस हैं, नंबर ऑफ चार्जेस जितने भी हैं उन सबको डायरेक्ट एडिशन कर सकते हैं। इसी प्रॉपर्टी को एडिटिविटी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज बोलते हैं। अब यहां पर हम उसकी दूसरी प्रॉपर्टी को लेते हैं, that is conservation of electric charge. According to the principle of conservation of charges, the charges are neither created nor destroyed, they are only transferred from one body to the other. यहां पर बताया गया है, जैसे हमने एनर्जी के बारे में पढ़ा हुआ है, energy can neither be created nor can be destroyed, it can be transfer from one form to another. जैसे हमने एक टेबल को पुश किया, जो भी हमारी एनर्जी थी वो टेबल को पुश करने में निकल गई। तो ये एनर्जी ना तो हमारे अंदर पहले बनी हुई थी और ना डिस्ट्रॉय हुई, ये एनर्जी हमने कहीं से ली और टेबल को पुश करने के फॉर्म में हमारे उधर ट्रांसफर हो गई। तो एनर्जी ना तो बनती है ना खत्म होती है, ये ट्रांसफर होती रहती है एक फॉर्म से अनदर फॉर्म में। सेम फिनोमेना और कंसेप्ट चार्जेस फॉलो करते हैं, उसको हम बोलते हैं conservation of electric charge. For example, when two object, one has some charge and other having no charges are made to come in contact with each other. यहां पर हमने देखा कोई भी दो ऑब्जेक्ट हैं जिसमें कोई चार्जेस है, दूसरा ऑब्जेक्ट है जिसमें कोई चार्जेस नहीं है, वो आपस में कांटेक्ट में आते हैं तो क्या होता है? The charges is transferred from the object possessing some charges to the object possessing no charges until the charges is equally distributed over the whole system. Here no charge is created or lost and is only transferred from the one possessing an excess of charges to the other possessing a deficit. We can say that इसमें बताया हुआ था कि दो चार्जेस के बीच में जो डेफिशिएंसी है उसके बारे में एग्जाम्पल के तौर पर हम ले लेते हैं। जैसे हमारे पास दो स्फीयर हैं, स्फीयर वन, स्फीयर वन जिसमें कुछ चार्जेस हैं, एक और स्फीयर है जो उसके कांटेक्ट में है और उसमें कोई चार्ज नहीं है, तो जिस स्फीयर में चार्जेस हैं तो दूसरे स्फीयर के चार्ज के जब वो कांटेक्ट में आएगी तो चार्जेस जब तक फ्लो होते रहेंगे, चार्जेस जब तक फ्लो होते रहेंगे जब तक चार्जेस इक्वल नंबर में सेम नहीं हो जाएँगे। Q1 charge जब तक सेकंड बॉडी के Q2 charge के इक्वल नहीं हो जाएँगे तो जिस बॉडी में डेफिसिट है, मतलब जिस भी स्फीयर में कमी है, तब तक वो चार्जेस फ्लो होते रहेंगे। Next, quantization of electric charge, ये इसकी तीसरी प्रॉपर्टी है, quantization of electric charge. According to the principle of quantization of electric charge, all the free charges are integral multiples of a basic predefined unit which we denote by E. Thus, the charge possessed by a system can be given as Q equals N into E. यहां पर जो भी चार्जेस हैं वो क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज को फॉलो करते हैं। जो भी चार्ज होते हैं वो इंटेग्रल मल्टीपल्स में होते हैं। जो भी चार्जेस किसी भी बॉडी में होंगे तो वो इंटेग्रल मल्टीपल्स में होंगे, वो कभी भी इंटीजर्स में नहीं होंगे। जो चार्जेस हैं वो बॉडी में रहेंगे, उसके लिए एक पर्टिकुलर फॉर्मूला दिया, एक पर्टिकुलर चार्ज के लिए एक प्रॉपर्टी बनाई, उस प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, quantization of electric charge, where Q equal N E. यहां पर जो एन है वो डिनोट करता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को, and E denotes the charge on which charge on electron. Q equal N E. Conductor and insulators. अब हम बात करेंगे कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स की। तो कंडक्टर और इंसुलेटर्स को हमने एक टेबल पर उनके कंपैरिजन के बेसिस पे बताया हुआ है। Basis for comparison, conductor, insulator. Definition, conductor, material which permits the electric current और heat to pass through it. Insulator, restrict the electric current or heat to pass through it. Electric field on conductor exists on the surface but remains zero inside the conductor. In insulator, electric field is not exist. Magnetic field in conductor stores energy and in insulator they do not store energy. In potential it remains same at all the points, in insulator it remains zero. अब यहां पर हमने डेफिनेशन के देखा, कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच का डिफरेंस हमने तीन पार्ट में देखा। सबसे पहले on the basis of definition and on the basis of electric field, third number on the basis of magnetic field and fourth number on the basis of potential. तो सबसे पहले बात करते हैं हम डेफिनेशन की। Conductor, Material which permits the electric current और हीट टू पास थ्रू इट, ऐसे मटेरियल जो कि मीडियम हो किसके, इलेक्ट्रिक करंट और हीट के पास होने के। ऐसी वस्तुएँ जिनसे इलेक्ट्रिक करंट और हीट पास हो सकती है उनको हम कंडक्टर कहते हैं। On the other hand insulator, ऐसी कोई भी चीज जो रिस्ट्रिक्ट करती है, जो कि रिस्ट्रिक्ट करती है इलेक्ट्रिक करंट या हीट को पास होने से, उसको हम कहते हैं इंसुलेटर। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की। जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो हमेशा कंडक्टर में एग्जिस्ट करता है, लेकिन कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होते हैं वो जीरो होता है। बात करते हैं इंसुलेटर की। जब इंसुलेटर कोई इलेक्ट्रिक करंट या हीट पास ही नहीं होने देगा तो उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की कोई बात होती नहीं है, इसीलिए do not exist. Third point, magnetic field. जो कंडक्टर होते हैं वो एनर्जी स्टोर करते हैं और जब वो हीट और करंट को रिस्ट्रिक्ट कर रहा है तो उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड ही नहीं है। जहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं होगी। एट फोर्थ पॉइंट पोटेंशियल। जो पोटेंशियल होता है वो कंडक्टर में हमेशा सेम रहता है सारे पॉइंट्स पर, remains same. In insulator it will be zero. Thank you class.